हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो के अंदर मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं। स्टूडेंट्स बार बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछते रहते हैं कि भैया जो ये ADMISSION होता है ये किसके बेसिस पर होता है। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि जो ADMISSION होता है उसके लिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी होती है, उसके अंदर क्या आपकी कैटेगरी देखी जाती है, क्या आपकी कैटेगरी रैंक देखी जाती है, क्या आपके NEET के मार्क्स देखे जाते हैं या स्टेट रैंक या ऑल इंडिया रैंक या कुछ और चीज़ देखी जाती है। तो इन सारी चीज़ों का डिस्कशन हम आज की वीडियो के अंदर करेंगे। और आपको जैसा कि पता लग भी गया है, जो डबल ए ट्रिपल सी की काउंसलिंग है वो एक सितंबर से यहाँ पर चालू हो रही है। तो अब लगभग आठ नौ दिन बचे हैं काउंसलिंग स्टार्ट होने में और स्टूडेंट्स को अभी वेल प्रिपेयर हो जाना है, क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन और जो काउंसलिंग ब्राउचर वगैरह है वो भी अब तीन चार दिनों के अंदर यहाँ पर रिलीज हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो, सबसे पहली हम इस चीज़ के बारे में डिस्कशन करेंगे कि क्या रोल रहता है इन सारी चीज़ों का, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन सी चीज़ रहती है वो भी मैं इस वीडियो के अंदर यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। और गाइस देखो, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फ्री गाइडेंस फॉर्म दे रखा है, उन सभी को आप सभी लोगों को भर लेना है जिनको भी काउंसलिंग गाइडेंस चाहिए BEING DOCTOR टीम की तरफ से। उसके अंदर आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको अपना मार्क्स, कैटेगरी और कौन से स्टेट से हो आप, ये सारी चीज़ें आपको फिलअप करके आपको फॉर्म को जमा कर देना है, जिन भी स्टूडेंट्स को काउंसलिंग गाइडेंस चाहिए हो BEING DOCTOR टीम की तरफ से। ये जो फॉर्म है ये सभी स्टूडेंट्स के लिए फ्री है और सभी स्टूडेंट्स इसको भर सकते हैं। और जिन भी स्टूडेंट्स को काउंसलिंग गाइडेंस चाहिए और काउंसलिंग के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो तो आप डायरेक्ट मुझे भी मेरे नंबरों पर कांटेक्ट कर सकते हैं, six three seven five four nine five five six zero, ये पर्सनल नंबर है मेरे। किस भी स्टूडेंट को कोई डाउट वगैरह हो तो वो मुझे भी कॉल करके अपने डाउट्स वगैरह पूछ सकता है या हमारे थ्रू काउंसलिंग गाइडेंस ले सकता है। चॉइस फिलिंग के अंदर किसी प्रकार की उसे प्रॉब्लम आ रही हो या उसे चॉइस फिलिंग करना नहीं आ रहा हो, प्राइवेट कॉलेजेस में उसे ये समझ में नहीं आ रहा हो कि मैं कौन सा प्राइवेट कॉलेज लूँ, तो इन सारी चीज़ों के लिए भी स्टूडेंट हमारे थ्रू काउंसलिंग गाइडेंस लेके डिस्कशन वगैरह कर सकता है इन सारी चीज़ों के रिगार्डिंग। तो गाइज मैं वीडियो को आगे बढ़ाता हूँ। सबसे पहली बात आती है कि क्या चीज़ मैटर करती है यहाँ पर, क्या यहाँ पर NEET मार्क्स मैटर करते हैं या रैंक मैटर करती है। तो इन दोनों में से मैं आपको सीधा सीधा जवाब दे रहा हूँ। यहाँ पे मार्क्स से ज़्यादा क्या मैटर करती है, रैंक मैटर करती है। पहली चीज़ आपको ये पता लग गई, रैंक मैटर करती है, रैंक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। चाहे से मार्क्स आपके छह सौ ही क्यों ना हो, लेकिन अगर आपकी रैंक अच्छी नहीं होगी तो आपके मार्क्स जो होते हैं वो कोई काम के नहीं है। तो पहली चीज़ आपको ये क्लियर हो गई। अब दूसरी चीज़ ये आती है कि रैंक भी तीन टाइप्स की होती है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। एक तो होती है ऑल इंडिया रैंक, एक होती है स्टेट रैंक और एक होती है कैटेगरी रैंक। अब इन तीनों में से कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है उसके बारे में यहाँ पर अपन बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये रहती है कि यहाँ पर जो ये तीनों रैंक्स है, all India rank, state rank और कैटेगरी रैंक, इन तीनों रैंक्स के अंदर चाहे से वो ऑल इंडिया काउंसलिंग हो या स्टेट काउंसलिंग हो, इन तीनों रैंक्स के अंदर सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, जो ऑल इंडिया रैंक जो होती है ये किसी स्पेसिफिक कैटेगरी के लिए नहीं होती है। इसके अंदर general, EWS, OBC, SC, ST, PWD और बाकी के माइनॉरिटी वगैरह सारे जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं, चाहे वो आयुष की काउंसलिंग करवा रहे हों या ना करवा रहे हों, चाहे से वो एमबीबीएस में ADMISSION ले रहे हों, बीडीएस में ADMISSION ले रहे हों, बीएससी नर्सिंग में ADMISSION ले रहे हों या BMS और भी जो आयुष कोर्सेज हैं उनमें ADMISSION ले रहे हों, तो उन सभी लोगों के लिए जो ये ऑल इंडिया रैंक होती है ये क्या होती है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहती है। तो आपको ये चीज़ तो समझ में आ गई, यहाँ पर ऑल इंडिया जो रैंक है इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है यहाँ पर। और गाइस दूसरी चीज़ ये रहती है कि ऑल इंडिया रैंक तो चलो ये तो समझ में आ गया हमें, ऑल इंडिया रैंक मैटर करती है क्योंकि इसकी वजह से हमें कट ऑफ्स वगैरह पता लग पाता है, क्योंकि जनरल कैटेगरी वगैरह होती है इसके अंदर कोई भी कैटेगरी रैंक नहीं होती है। तो जो जनरल के स्टूडेंट्स वगैरह होते हैं उनके लिए जो ये ऑल इंडिया रैंक जो होती है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। फिर उसके बाद में जो सेकंड रैंक जो इंपॉर्टेंट रहती है वो रहती है कैटेगरी रैंक। कैटेगरी रैंक इस वजह से इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि आपको पता है जैसे कि किसी कॉलेज में सौ सीटें हैं, उसमें से आप पचास सीटें जनरल की मान लो, बीस तीस से तीस सीटें आप ओबीसी की मान लो, दस पंद्रह सीटें आप एससी की मान लो और पाँच से दस सीटें आप एसटी की मान लो। अब ये जो सीटें होती है एक स्पेसिफिक कॉलेज के अंदर, इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है वो किसके ऊपर होता है, ये होता है कैटेगरी रैंक के ऊपर। कैटेगरी रैंक का यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है यहाँ पर। तो जो ये कैटेगरी रैंक जो होती है ये यहाँ पर जैसे कि कोई एसटी कैंडिडेट है, उसकी अपनी कैटेगरी के अंदर रैंक है एक हज़ार और उसकी ऑल इंडिया रैंक कितनी है, दो लाख। दो लाख उसकी ऑल इंडिया रैंक है और उसकी कैटेगरी रैंक एक हज़ार है। तो उसके लिए जो मैटर करती है वो करती है उसकी कैटेगरी रैंक। तो ये चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए सबसे पहले। तो एक चीज़ तो आप सभी स्टूडेंट्स को ये क्लियर हो गई होगी कि यहाँ पर जो दो रैंक्स होती है उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है यहाँ पर। एक तो होती है आपकी कैटेगरी रैंक और एक होती है आपकी ऑल इंडिया रैंक।
फर्स्ट जो प्रायोरिटी होती है वो ऑल इंडिया रैंक को दी जाती है और दूसरी प्रायोरिटी कैटेगरी रैंक को दी जाती है। तो ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है। बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या सोचते हैं कि अगर मेरे 600 नंबर आ गए हैं तो मेरा सिलेक्शन पक्का है जनरल कैटेगरी के अंदर। ऐसा कुछ भी नहीं है गाइस। आपकी रैंक अगर टेन थाउजेंड के अंदर आ रही है तो आपका सिलेक्शन आराम से किसी भी एमबीबीएस या किसी भी बीडीएस वगैरह कॉलेज या किसी भी बीएमएस गवर्नमेंट अच्छे से अच्छे कॉलेज के अंदर आपका हो जाएगा। ये मैं एक बेसिकली सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, इससे आपको कम से कम ये समझ लेना है कि ये जो रैंक्स वगैरह होती है इनका क्या फेरबदल होता है। अब दूसरी चीज़ ये आ जाती है कि जो AYUSH COUNSELLING जो होती है उसमें क्या रोल रहता है। आप ये समझ लो AYUSH COUNSELLING जो होती है वो दो टाइप से होती है। यहाँ पर पहली होती है ऑल इंडिया काउंसलिंग और दूसरी होती है स्टेट काउंसलिंग। अब जो ये ऑल इंडिया काउंसलिंग जो होती है ये 15% सीट्स के लिए होती है, जिसके अंदर A Q G all India quota government, A Q I all India quota government aided, फिर उसके बाद में सेंट्रल यूनिवर्सिटी, नेशनल इंस्टीट्यूशन और डीम्ड यूनिवर्सिटी। तो जो ये वाली जो कॉलेजेस होती है इसकी तो 100% सीट्स रहती है और इनकी रहती है 15% सीट। फिर स्टेट काउंसलिंग के अंदर क्या होता है, all India quota, all India quota government aided, इनकी होती है 85% सीट और यहाँ पर कोई भी रोल नहीं होता है, नेशनल इंस्टीट्यूशन का भी कोई रोल नहीं होता है या डीम्ड यूनिवर्सिटी का यहाँ पर भी कोई भी रोल नहीं होता है। यहाँ पर बेसिकली प्राइवेट कॉलेजेस का रोल रहता है पूरा। जो प्राइवेट कॉलेजेस जो होती है उसकी भी 85% जो सीट होती है वो भी स्टेट काउंसलिंग के थ्रू पार्टिसिपेट करती है और जो प्राइवेट कॉलेजेस की जो 15% ऑल इंडिया कोटा सीट्स होती है वो भी किसके थ्रू पार्टिसिपेशन होता है उनका, उनका भी स्टेट काउंसलिंग के थ्रू पार्टिसिपेशन होता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे ये पूछते हैं भैया जैसे कि मैं राजस्थान का रहने वाला हूँ और अगर मुझे प्राइवेट कॉलेज चाहिए महाराष्ट्र में या यूपी के अंदर, तो इन दोनों स्टेट्स में अगर मुझे प्राइवेट कॉलेज चाहिए तो मुझे काउंसलिंग कैसे करवानी पड़ेगी? क्या मुझे डबल ए ट्रिपल सी की काउंसलिंग करवानी पड़ेगी? नहीं, आपको कोई भी डबल ए ट्रिपल सी की काउंसलिंग नहीं करवानी है। आपको कुछ नहीं करना है। जो राजस्थान का स्टूडेंट है उसे दो टाइप की काउंसलिंग करवानी पड़ेगी, एक तो महाराष्ट्र की और एक यूपी की। तो इससे आपको कम से कम ये समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर जिस स्टूडेंट को जिस स्टेट में ADMISSION लेना है उसे उस स्टेट की काउंसलिंग करवानी पड़ेगी यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज के लिए। और प्राइवेट कॉलेज के लिए क्या चीज़ मैटर करती है सबसे ज़्यादा? प्राइवेट कॉलेज के लिए ऑल इंडिया रैंक मैटर करती है सबसे ज़्यादा। आपकी ऑल इंडिया रैंक कितनी है ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि वहाँ पर एज सच ज़्यादा कोई कंपटीशन हमें देखने को नहीं मिलता है जितना गवर्नमेंट कॉलेजेस में देखने को मिलता है। लेकिन जो अच्छे अच्छे प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं वहाँ पर अपने को कंपटीशन देखने को मिलता है। तो वहाँ के लिए मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि आपको जो सबसे मेन फोकस रखना है प्राइवेट कॉलेज में, वो आपको ऑल इंडिया रैंक पर ध्यान रखना है। और गवर्नमेंट कॉलेजेस में आपको ऑल इंडिया रैंक भी देखनी है और कैटेगरी रैंक भी देखनी है। आई होप गाइज ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव रहा होगा, इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और फिर भी गाइज अगर कोई डाउट वगैरह रहता है आपका तो आप मुझे इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट्स करके आप अपने डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकते हो मुझे। थैंक यू दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।